आठ दिसंबर शुभ दिन शुक्रवार को उत्पन्ना एकादशी है। भगवान विष्णु को प्रिय माता लक्ष्मी को समर्पित एकादशी के दिन व्रत रखकर भगवान शालिग्राम की पूजा करना और स्नान ध्यान धूप दीप आरती करते हुए भोग लगाना। शालिग्राम को स्नान कराते समय यह ध्यान रखें कि यह एक दक्षिणावर्ती शंख होता है जो बजाया नहीं जाता है, जो माता लक्ष्मी के भाई कहे गए हैं। उस शंख में गाय का दूध भरकर ओम नमो भगवते वासुदेवाय का उच्चारण करते हुए भगवान शालिग्राम को स्नान कराएं। तत्पश्चात शालिग्राम भगवान को भोग आरती करते हुए शंख देवता को स्नान कराएं, शंख को चंदन लगाएं, पुष्प चढ़ाएं और हो सके तो उस शंख में बासमती के चावल भर दें, अभाव में जल भी भर सकते हैं। उत्पन्ना एकादशी उन सनातनियों के लिए भी एक महावरदान है जो निसंतान हैं। इसलिए संतान उत्पत्ति के निमित्त उत्पन्ना एकादशी को किया गया अनुष्ठान अमोघ होता है और उसका फल अनंत होता है। एक वर्ष के भीतर ही उसके परिणाम भी सामने आते हैं।